जय हिंद, स्वागत है आपका आपके अपने channel S K fire study guide में। आज हम जानेंगे सेंट्रीफ्यूगल पंप में इस्तेमाल होने वाले primer के विषय में। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। primer एक डिवाइस है जो कि सेक्शन होज और पंप केसिंग के अंदर की हवा बाहर निकालकर वैक्यूम बनाता है और वायुमंडलीय दबाव से पंप के इम्पेलर तक पानी पहुंचाने में सहायता करता है। primer की आवश्यकता सेंट्रीफ्यूगल पंप में होती है क्योंकि ये पंप पानी को खींचने का कार्य नहीं करता, लेकिन अगर इस पंप के इम्पेलर तक एक बार पानी पहुंचाया जाए तो यह पानी को लगातार खींच सकता है और इसमें पानी पहुंचाने का कार्य primer द्वारा किया जाता है। आगे आता primer के प्रकार। primer कितने प्रकार के होते हैं? पहले है exhaust gas ejector primer, second है reciprocating primer, थर्ड है रोटरी primer जिसके दो पार्ट हैं, वाटर रिंग primer और स्लाइडिंग वैन primer, और लास्ट में है वाटर सील primer. इनमें सेंट्रीफ्यूगल पंप के साथ exhaust gas ejector primer, reciprocating primer व रोटरी primer में वाटर रिंग primer इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर फायर सर्विस में सेंट्रीफ्यूगल पंप के साथ exhaust gas ejector primer ही इस्तेमाल किए जाते हैं। जानते हैं exhaust gas ejector primer के विषय में कैसे यह काम करता है। जब पंप को प्राइमिंग करते हैं तब प्राइमिंग वाल्व को खोलते हैं और एग्जॉस्ट वाल्व को बंद करते हैं। एग्जॉस्ट वाल्व को बंद करने से एग्जॉस्ट गैसें नॉर्मल रास्ते की बजाय दूसरे रास्ते से जाती हैं। जहां पर वे गैसें बड़े रास्ते से छोटे रास्ते से गुजरती हैं, वहां पर एक पाइप होती है जो कि पंप केसिंग के साथ जुड़ी होती है। उसी के द्वारा पंप केसिंग की हवा को ख़त्म किया जाता है या खारिज किया जाता है और वैक्यूम या चूस पैदा की जाती है। वैक्यूम बनने से पानी इम्पेलर में आता है। अब जानते हैं इसके बारे में डिटेल से। ये क्या है? ये हमारा पंप है या इसे केसिंग भी कहते हैं। ये हमारी केसिंग है और इसके अंदर यहाँ पर पंप इम्पेलर है और ये सेक्शन पाइप लगाया हुआ है। इस पंप केसिंग से एक पाइप साइलेंसर की तरफ जाती है और ये हमारा साइलेंसर है जो गाड़ी में लगा रहता है। ये प्राइमिंग लीवर या प्राइमिंग हैंडल कहते हैं इसको। इंजन का जो धुआं आता है वो इधर से आकर के इधर निकलता है और ये यहाँ पर क्या है, ये प्राइमिंग वाल्व, यहाँ पर वाटर सप्लाई। अभी जो ये इस पोजीशन में है, यहाँ पर ये क्या है, ओपन पोजीशन में है, यानी कि अब प्राइमिंग हो चुका है। प्राइमिंग करते वक्त हम इसको ऑफ पोजीशन में ले आएंगे, यानी इसके ऊपर लेके आ जाएंगे। अब इसकी दूसरी पोजीशन देखते हैं। अब ये इसकी क्लोज्ड पोजीशन है। जब हमने प्राइमिंग करना है, प्राइमिंग करते वक्त हमें क्या करना है, जो ये एग्जॉस्ट गैसें हैं, जो साइलेंसर से धुआं बाहर निकल रहा था, उसको हमने बंद करना है प्राइमिंग लीवर से। जो प्राइमिंग लीवर को हम अपनी तरफ खींचते हैं गाड़ियों में जैसे, उस टाइम क्या होता है, ये क्लोज हो जाता है। यहाँ से क्लोज होने से क्या होगा, जो एग्जॉस्ट गैसें हैं, जो साइलेंसर से धुआं आ रहा था, इधर जा रहा था, वो धुआं इधर जाने की बजाय, क्योंकि यहाँ से रास्ता बंद हो चुका है, ये इधर से निकलना शुरू हो जाएगा दूसरी साइड से।
दूसरी साइड से निकलेगा तो क्या होगा, जो ये पंप केसिंग है और यहाँ से हम प्राइमिंग वाल को ऑन कर देंगे। ऑन करने से जैसे ये एरो बने हुए हैं उसी हिसाब से समझते हैं। इसमें पहले क्या होती है, खाली होता है, तो इसमें क्या होती है, एयर होती है। जब हम इसको साइलेंसर का रास्ता इधर यहाँ की बजाय इस साइड में कर देंगे, जैसे ये एरो में दिखाई दे रहा है, एक मिनट इसको साफ कर लेते हैं पहले। जब ये धुआं इधर जाने की बजाय इधर जाएगा तो क्या होगा, यहाँ से जाते वक्त यहाँ ये पाइप है, पाइप का रास्ता यहाँ से वाल खुल गया ये, तो ये इधर की एयर को भी खींचते हुए वेंचुरी सिद्धांत की वजह से ये इधर की एयर को भी खत्म कर देगा और साथ के साथ ये धुआं प्रेशर से जाएगा तो क्या करेगा, यहाँ से इसको चूस पैदा करेगा या वैक्यूम बनाएगा। यहाँ पर वैक्यूम बनाने से क्या होगा, यहाँ की हवा जो इसके अंदर थी वो हवा खत्म हो चुकी है और जब वैक्यूम बनेगा तो जो ये सेक्शन पाइप है यहाँ से वाटर सप्लाई जहाँ से है वहाँ से वो चूस पैदा होने की वजह से इस पानी को ये अपनी तरफ खींचेगा ऐसे। और जब पानी पंप तक पहुँच जाता है उसके बाद क्या होता है, इम्पेलर होता है इसके अंदर। इम्पेलर के तेज गति से घूमने के कारण फिर वो कंटिन्यूटी बनी रहती है पानी की। उसके बाद हम इस वाल को क्या करते हैं, ओपन कर देते हैं, जिससे फिर ये साइलेंसर की तरफ से धुआं निकलना शुरू हो जाता है। फिर इसका ये रास्ता बंद हो जाता है और ये रास्ता खुल जाता है। आज हमने exhaust gas ejector primer के विषय में जाना। आशा है वीडियो आपको ज्ञानवर्धक लगी होगी। बाकी के प्राइमर नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।